हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिषेक सागर और आप देख रहे हैं मनी मेकिंग कोर्स। यह course officially technical Sagar YouTube channel पर लॉन्च हुआ है और आप यहीं से इसको ले सकते हैं। अगर ये कोर्स आपको मेरे चैनल के अलावा कहीं और से मिलता है तो यह अवैध या गैरकानूनी होगा और उस कोर्स के कोर्स के साथ आपको क्या दिया जाएगा उसकी मेरी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी। तो आज मैं आपको वायरल वीडियोस के बारे में बताने वाला हूँ और बताऊँगा कि वायरल वीडियोस से आप पैसे कैसे कमा सकते हैं। यूट्यूब पर आप पैसे कमा सकते हैं, ये मैंने आपको बताया, लेकिन वायरल अप्रोच क्या होता है उससे आपको कैसे पैसे बनाने हैं। देखिए, वायरल अप्रोच अगर आपको स्टार्ट करनी है वायरल वीडियोस बनानी तो आप उन टॉपिक पर वीडियोस बनाइए जो ट्रेंडिंग है, जो अभी चल रही है, जिनके बारे में लोग सर्च कर रहे हैं। उसका एक रियल लाइफ एग्जांपल भी मैं आपको बताऊँगा। जैसे आप जानते हैं कि जब जियो का सिम लॉन्च हुआ था इंडिया में तो फ्री इंटरनेट उसमें था, तो काफी ये बड़ी चीज थी कि फ्री इंटरनेट यूज कर सकते हैं, फ्री वीडियो कॉल्स हैं, 4G वो भी फ्री, तो बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक था। तो जिन जिन यूट्यूबर्स ने जियो के ऊपर वीडियोस बनाई उनकी वीडियो वायरल हो गई, ठीक है, क्योंकि जियो के बारे में लोग सर्च कर रहे थे और उन्होंने उन्हीं चीजों के ऊपर वीडियो बनाई, उनके सब्सक्राइबर बढ़ गए, कई लोगों ने एक लाख सब्सक्राइबर तक पार कर लिए सिर्फ जियो की वीडियोस बना बनाकर। अब ऐसी ही और चीजें होती रहती हैं, जैसे अभी डीमोनेटाइजेशन हुआ था, आपको पता है 500 और 1000 रुपए के नोट इंडिया में बंद हुए थे, उसके ऊपर भी लोगों ने वीडियो बनाई और वो भी वायरल हो गई। तो जो भी कुछ नई बड़ी घटना होती है उसके ऊपर अगर आप वीडियो बनाते हैं तो ज्यादा चांसेस हैं कि आपके चैनल को बूस्ट मिलेगा और वो चैनल ग्रो कर जाएगा। आपको अपने चैनल को किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर ढालना आना चाहिए, ठीक है। जैसे कि अगर आपका टेक चैनल है, जैसे कि मेरा टेक चैनल है, तो आप डीमोनेटाइजेशन की वीडियो अपने व्लॉग्स में बना सकते हैं। आप वीडियो के शुरुआत में ये बोल सकते हैं कि ये टेक्निकल वीडियो नहीं है, लेकिन मैं इसमें कुछ और बोलना चाहता हूँ। साथ ही साथ उस वीडियो के साथ आप अपनी टेक्निकल वीडियोस अटैच कर दीजिए। उससे होगा ये कि आप वायरल कंटेंट का इस्तेमाल करके अपने चैनल को बूस्ट दिला रहे हैं। बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि सर हमारा यूट्यूब चैनल ग्रो नहीं कर रहा है, हम कैसे करें? तो देखिए, यही तरीका है आपके यूट्यूब चैनल को ग्रो करने का। मैंने भी यही तरीका इस्तेमाल किया, आप भी कर सकते हैं। आप वायरल कंटेंट्स का सहारा लीजिए, ऐसे कंटेंट्स के ऊपर वीडियो बनाइए, ऐसे टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाइए जो ट्रेंडिंग है, जो चल रही है, ठीक है। तो अभी हाल फिलहाल में तीन चीजें हुई। पहली जियो, ठीक है, दूसरी डीमोनेटाइजेशन। अभी एक ट्रेंडिंग और है, काफी, काफी फनी सा ये टॉपिक है कि एक किसी ने नोट पर लिख दिया किसी इंसान ने कि सोनम गुप्ता बेवफा है। अच्छा, ये जो है ये ट्रेंडिंग पहुँच गया ट्विटर पे। तो ये जो टॉपिक था ये काफी ट्रेंडिंग पहुँच गया, लोगों ने इसके ऊपर वीडियो बनाई, किसी ने ज्यादा बनाई, कम बनाई। तो खेल ये है कि सबसे पहले आप किसी ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर कोई वीडियो बना सकते हो या नहीं। अब मैं आपको रियल लाइफ एग्जांपल दिखाना चाहता हूं। देखिए मेरी सारी वीडियोस आप देखिए, इसमें 2000 के आसपास व्यू हैं, 4000 व्यू हैं, 3000 व्यू हैं और इसमें 1000 मतलब 1800 व्यू हैं। तो ये सब में नॉर्मल नॉर्मल से व्यू हैं। मैं आपको अपनी एक वीडियो दिखाना चाहता हूं जो मैंने, आप कह सकते हैं कि वायरल करने के लिए ही बनाई थी वो। तो मैं आपको एग्जांपल दिखाऊँगा कि वायरल वीडियो कैसे बनाई जाती है। अब आपको पता है कि मैं अपने यूट्यूब चैनल पर, ये मेरा टेक चैनल है, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड मैं चीज़ें बताता हूँ। तो इसमें क्या होता है कि मैं और भी चीज़ें बताता बताता हूँ। मैं मतलब व्लॉग्स भी बनाता हूँ जिसमें कुछ टेक्निकल नहीं होता है, उसमें मैं कुछ भी अपनी लाइफ के बारे में या जो जो मैं करता हूँ वो बताता हूँ। तो मैंने उसी सेक्शन का सहारा लिया और ध्यान दे कि आप भी अपने YouTube channel में व्लॉग का सेक्शन ज़रूर रखें ताकि आप टेक्नोलॉजी या अपने YouTube के टॉपिक से अलग हट के भी कुछ बना सकें। जैसे मैंने गाना डाला, मैंने यहाँ पर देखिए एक वीडियो डाली जिसका टॉपिक था सोनम गुप्ता बेवफा। अब इसका मेरे टेक्नोलॉजी से कोई लेना देना नहीं है। अब आप चाहें तो ऐसी फनी वीडियोस में या कुछ भी टॉपिक के ऊपर अंदर वीडियोस में अपने किरदार को, या आप टेक्नोलॉजी के ऊपर हैं, मेकअप करते हैं या कोई भी चीज करते हैं, उसमें इसमें शामिल कर सकते हैं। तो देखिए मेरे सारे व्यूज आप देख लीजिए, अभी जो आपको वीडियो यहाँ दिख रही है उनमें सब में व्यू देख लीजिए, एक हजार, तीन हजार, चार हजार। अब जरा इस वीडियो पर नजर डालिए, इसमें सत्रह हजार एक सौ सैंतालीस व्यूज हैं, वो भी छह दिन के अंदर। और मेरी दूसरी वीडियो को ले लीजिए, ये स्पीच रिकॉग्निशन के ऊपर बनी हुई है, इस पर 2448 व्यू हैं एक हफ्ते के अंदर। अब हम इसको समझते हैं कि इन दोनों वीडियो में क्या फर्क है। क्या इस सोनम गुप्ता बेवफा का कंटेंट ज्यादा अच्छा है या स्पीच रिकॉग्निशन का सिस्टम ज्यादा अच्छा है? ये वाली वीडियो ज्यादा अच्छी है। देखिए वीडियो मेरा टेक्निकल चैनल है, उस हिसाब से देखी जाए तो ये वीडियो बेस्ट है। तो क्या वजह है कि ये वीडियो ज्यादा देखी गई? क्योंकि ये ट्रेंडिंग टॉपिक पर बनी थी। सोनम गुप्ता बेवफा है एक ट्रेंडिंग टॉपिक है, इसके बारे में लोग सर्च कर रहे हैं, या अगर सजेशन में ये वीडियो आएगी तो लोग जरूर क्लिक करेंगे। यही असली खेल है यूट्यूब चैनल को बढ़ाने का। बड़े-बड़े यूट्यूबर्स आपको नहीं बताएँगे, मैं बता रहा हूं आपको कि आपको अगर चैनल ग्रो करना है तो यही खेल है असली, ठीक है। तो ऐसी वीडियोस बनाइए ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर, तो आप देखेंगे कि आपका यूट्यूब चैनल अब बहुत ग्रो कर जाएगा। और पैसा बनाना ऑडियंस जमा करने जैसा ही है और उसी पर बेस्ड है। जैसे कि आप जानते हैं, अगर आपके कस्टमर दो हैं तो आप कुछ पैसे नहीं कमा सकते। अगर आपके कस्टमर्स बहुत सारे हैं, लाखों हैं, हजारों हैं, तो अगर आप पांच रुपए की टॉफी भी बेचते हैं तो आप बहुत पैसे कमा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको बिजनेस का एक छोटा सा रूल बता देता हूं, आपको समझने में आसानी होगी। आप एक ऐसे रेगिस्तान में रहते हैं जहां पर सिर्फ दो घर ही हैं, दो फैमिलीज रहती हैं और तीसरे आप हैं। अगर वहां पर आप कोई राशन या कोई टॉफी या कुछ भी बेचते हैं तो ज्यादा से ज्यादा दो घर खरीदेंगे। तो उन टॉफियों का रेट अगर आप चार चार हजार रुपए भी रखते हैं, मतलब चार हजार रुपए की एक टॉफी, तो वो दो घर वाले दो टॉफी खरीदेंगे और आठ हजार रुपए बनेंगे आपके, ठीक है। अब मान के चलिए आप ऐसी जगह रहते हैं जहां पर हजारों घर हैं, तो वहां पर आप पचास पैसे की भी टॉफी बेच देंगे, कम रेट की भी बेच देंगे, तो बहुत मुनाफा हो जाएगा आपको, लाखों में भी हो सकता है, ठीक है।
तो यही खेल है, जितनी ज़्यादा ऑडियंस उतने ज़्यादा पैसे। बात खत्म। अब आप बोलेंगे ये तो कॉमेडी वीडियो है तो इसमें आप अपना कैसे करेंगे? तो कॉमेडी वीडियो के साथ आपको पता है कार्ड्स, एड्स वगैरह साथ में चला सकते हो आप। ये आपकी वीडियो है, सारे कंट्रोल आपके पास है। तो आप इसमें अपनी technical video, best technical video जो होगी उसको अटैच कर दो इसमें। और उस वीडियो में ये हो सकता है कि अब मैं, अगर मैं करता इस इस चीज को अभी, तो मैं इस वीडियो के साथ अपने कोर्स को या मैं अपनी कोई चीज जो मैं बेच रहा हूं, किसी भी चीज के बारे में, अगर मैं कोई प्रोडक्ट बेचता हूं, जैसे मान लीजिए अमेज़न पे मैं कपड़े बेचता हूं, तो उसके मैं एडवर्टीजमेंट इसमें लगा दूंगा। तो ऑडियंस जमा करने के लिए कौन सा टॉपिक इस्तेमाल कर रहे हैं हम? सोनम गुप्ता बेवफा। साथ ही साथ अपनी चीज भी बेच रहे हैं, जो दिखता है वही बिकता है। तो यहां वो चीज दिखेगी, सत्रह हजार लोगों ने देखा, ठीक है, मान के चलिए ये जो मेरी वीडियो है ये सत्रह हजार लोगों ने देखी, ठीक है। अब मान के चलिए कि पांच हजार लोगों ने भी मेरा कोई एक प्रोडक्ट खरीद दिया, और वो प्रोडक्ट कुछ भी हो सकता है, वो ई बुक हो सकती है, आ, वो कोई कोर्स हो सकता है, वो कोई सॉफ्टवेयर हो सकता है, वो कोई टेंजिबल गुड हो सकता है, वो कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। एफिलिएट मार्केटिंग का लिंक हो सकता है। सबसे बड़ी बात, एफिलिएट मार्केटिंग का लिंक। आप एक कोई म्यूजिक प्लेयर खरीद लीजिए, खरीद लीजिए छोटा सा दो हजार का, उसका एक अमेज़न से एफिलिएट मार्केटिंग का लिंक भी ले लीजिए और वो लिंक डाल दीजिए, उस लिंक से कोई कुछ खरीदेगा तो आपको कमीशन मिलेगी। तो मान के चलिए एक सेल पर आपको कमीशन होती है बीस रुपए की, कम से कम, ठीक है, बीस रुपए की कमीशन कम से कम होती है, और पांच हजार लोगों ने भी खरीद लिया, ठीक है, तो कितना हो गया? One tens hundred thousand ten thousand lakh, एक लाख रुपए छह दिन के अंदर। अगर सत्रह हजार लोग आपकी वीडियो देख रहे हैं, उसमें से पांच हजार लोगों को भी आपने अपने मतलब सेल्स में ले लिया, और एक सेल के लिए आपको कम से कम बीस रुपए का भी हो रहा है, मतलब बीस भी आपके पास बीस रुपए भी आ रहे हैं, ठीक है, बीस रुपए भी आ रहे हैं, और आपको पांच हजार लोगों ने भी खरीद लिया, तो एक लाख रुपए बन गया। सिंपल सी बात है। ये जो मनी मेकिंग का ये जो पूरा सिलसिला है ऐसे ही काम करता है। Viral content की मदद लीजिए, उनके साथ अपने प्रोडक्ट लगा के बेच दीजिए। अब जो फिल्में रिलीज होती हैं, मैं फिल्मों का एक और एग्जांपल अच्छे से समझा देता हूं मैं आज आपको ये चीज। देखिए, फिल्में जब लॉन्च होती हैं, आपको पता होगा कि जो बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज होते हैं कोई स्टंट कर देते हैं, जैसे उनकी, वैसे वो चुप रहते हैं पूरे साल, लेकिन जब उनकी वीडियो रिलीज होने वाली होती है तो कपिल शर्मा के शो में जाते हैं, ये करेंगे, स्टंट करेंगे और कुछ बड़े-बड़े डोनेशन कर देंगे, गरीबों की मदद कर देंगे। पूरे साल सोते रहते हैं वो लोग, लेकिन जब उनकी फिल्में आने वाली होती हैं तो अचानक से वो एक्टिव हो जाते हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण है अटेंशन गेन करना, लोगों को बताना कि हाँ हम भी हैं। अगर कोई बोले अरे अक्षय कुमार ने वो स्टंट कर दिया, अच्छा अच्छा अक्षय कुमार, अरे उसकी कोई फिल्म आ रही है क्या? हाँ यार उसकी नई फिल्म आ रही है, हो गई एडवर्टीजमेंट। तो इस बात को आप समझिए कि आप Viral Content से बहुत अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। मैं कमाता था और मैं अब भी कमाता हूं। जब मैंने शुरुआत की थी तो मैंने Viral Content का ही इस्तेमाल किया था अपने प्रोडक्ट्स को बेचने का। हालांकि ये प्रोडक्ट्स मैंने इंडिया में नहीं बेचे थे, ये क्लिक बैंक से मैंने विदेशों में बेचा करता था, मैं विदेश में बेचता था। तो पूरा खेल यही भी है, किसी भी देश में हो लेकिन खेल तो यही रहता है।
तो आई होप आपको पता चल गया होगा कि यूट्यूब चैनल कैसे ग्रो करना है आपको, यूट्यूब से आप कैसे मार्केटिंग कर सकते हैं और ये पूरा वायरल सिलसिला कैसे होता है, कैसे काम करता है। ठीक है जी, आ, बस और क्या बता दिया मैंने आपको। Thank you so much, good bye.